गुड मॉर्निंग फिफ्थ क्लास बेटा, हमने हिंदी रीडर में पार्ट पंद्रह पढ़ा था, पन्ना का त्याग। चैप्टर की रीडिंग हम लोग लाइव क्लास के टाइम पे ऑलरेडी कर चुके हैं तो अभी इस वीडियो में मैं आपको इसके शब्दार्थ, जो भी इसका एक्सरसाइज पार्ट है, वो बता दूँगी तो वो आप वर्क अपना कंप्लीट कर लीजिएगा। शब्दार्थ में देखिए, पहला शब्द है मर्दानी। मर्दानी यानी मर्दों जैसे काम करने वाली। डूबना यानी तल्लीन हो जाना। बाल सभा यानी छात्रों की सभा, जिसमें अंताक्षरी वाद विवाद होते हैं। फिर है अंताक्षरी क्या होती है? एक ऐसा खेल जिसमें अंतिम अक्षर को लेकर अगला छात्र कविता की पंक्ति या शब्द को बोलता है। नंबर मतलब बारी, नारी यानी कि स्त्री। पाठ्यक्रम मतलब निर्धारित विषय विषय, निकट यानी कि पास, मतलब यानी अर्थ, संगठन यानी एकता और धाय कौन होती है? पालने वाली माँ। फिर है कल्पना यानी विचार, अत्याचारी यानी अत्याचार करने वाला, मजबूरी यानी बेबसी, स्वेच्छा यानी अपनी इच्छा, कालग्रस्त यानी मृत्यु को प्राप्त, निर्धन यानी मृत्यु, राजतिलक यानी राजा बनने की रस्म, दासी यानी रानियों की सेवा टहल करने वाली, भयंकर यानी भयावह, षड्यंत्र यानी साजिश, घात लगाना यानी पैनी नज़र से, पथभ्रष्ट यानी आचारहीन, अनभिज्ञ यानी अनजान, स्तब्ध यानी आश्चर्य से स्थिर होना या फिर चकित होना, दुर्भाग्य यानी कि खराब समय, जनता यानी कि प्रजा, निष्कंटक यानी बाधा रहित, ढाल यानी तलवार आदि के वार को रोकने के लिए गोलाकार वस्तु, हत्या यानी मारना और नगर व्यापी यानी पूरे नगर में व्याप्त। फिर देखिए, चौकसी यानी पहरेदारी, निरापद यानी बाधा रहित, भेड़िए यानी जासूस, संकल्प यानी निश्चय, बारी या दोने या पत्तल बनाने की एक हिंदू जाति, आन यानी सम्मान, एकमात्र यानी अकेला, प्राय यानी हमेशा, शयन कक्ष यानी सोने वाला कमरा जिस जहाँ सोते हैं हम, छाती पर पत्थर रखना यानी कठोर फैसला करने का निश्चय करना और गौरव यानी सम्मान, अबोध यानी भोला, दुलार यानी प्यार, निद्रामगन यानी सोना, षड्यंत्र षड्यंत्री यानी षड्यंत्र रचने वाला, कक्ष यानी कमरा, अट्टहास यानी जोर से हंसना, भवानी यानी दुर्गा माँ और सपूत यानी सुपुत्र, गिड़गिड़ाना यानी याचना करना, पातकी यानी पापी, बहादुरी यानी वीरता, क्षत्रित्व यानी क्षत्रियता की भावना, कतार यानी कि तलवार जैसा छोटा हथियार और वार यानी कि आक्रमण।
तो ये तो हुए शब्दार्थ जो कि आपको करना है, शब्दार्थ करना मत भूलना, ठीक है? फिर आपको इसमें क्या पार्ट करना है, यहाँ लिखे वाले पार्ट से करना है, ठीक है? देखो, उदय सिंह को नाच रंग में नहीं जाने दिया, इसलिए वह रूठ कर डैश में ही सो गया था। तो कहाँ सो गया था? रसोई घर में। उदय सिंह पर पन्नाधाय डैश छाई हुई थी, तो क्या छाई हुई थी? ढाल बनकर छाई हुई थी उसकी रक्षा में। सही उत्तर चुनकर क्रमाक्षर कोष्टक में लिखें। उदय सिंह की देखभाल कौन करती थी? तो पन्ना धाय करती थी, ठीक है। पन्ना धाय का एकमात्र बेटा था, उसका नाम क्या था? चंदन नाम था उसका। दासी पुत्र बनवीर क्या चाहता था? तो दासी पुत्र बनवीर चित्तौड़गढ़ की राजगद्दी चाहता था। महादुष्ट बनवीर ने क्या चाल सोची थी? महादुष्ट बनवीर ने नवरात्र में नाच रंग का आयोजन कर दोनों राजकुमारों को धोखे से मारने की बात सोची थी। पन्ना धाय ने बनवीर की चाल को कैसे असफल किया? पन्ना धाय ने कीरत बारी के माध्यम से उदय सिंह को सुरक्षित बाहर निकालकर और अपने पुत्र चंदन का बलिदान देकर बनवीर की चाल को असफल किया। नेक्स्ट है, कीरत बारी ने क्या काम किया था? पत्तलों के ढेर के टोकरे में राजकुमार उदय सिंह को छिपाकर किले से सुरक्षित बाहर ले गया था। इस तरह उसने मेवाड़ पर आए संकट के समय पन्नाधाय की सहायता की, ठीक है। तो ये आप करेंगे। फिर देखो, नीचे लिखे वाक्यों में दिए गए गहरे काले शब्दों को सम्मिलित करते हुए बहुवचन से वाक्य बनाएं। तो बहुवचन से वाक्य बनाना, जैसे खिड़की खुली थी तो यहाँ हो जाएगा खिड़कियाँ खुली थी। मोहन ने ताली बजाई, मोहन ने तालियां बजाई। खूबीलाल ने कहानी सुनी, खूबीलाल ने कहानियाँ सुनी। रण में रानी लड़ रही थी, रण में रानियाँ लड़ रही थी। दासी आ रही है, दासियाँ आ रही है। इस तरह आप इसको पूरा करेंगे, ठीक है। फिर ये विशेषण शब्द हैं कुछ, तो आप ये विशेषण शब्द भी पूरा करेंगे। तो आपको, और देखिए यहाँ पर ये जो क्वेश्चंस है ना, ये भी आपको करने हैं कि पन्ना धाई की तरह ही आपके आसपास किसी महिला ने कर्तव्य पालन के लिए त्याग किया हो तो पता कर कर सुनाए। तो इसमें जो लिखा है आप वही लिख सकते हैं, ठीक है। यदि आप पन्ना धाई के स्थान पर होते तो उदय सिंह को कैसे बचाते, ये भी। कल्पना करो कि पन्ना धाई अपने पुत्र का बलिदान नहीं दिया होता तो क्या होता, ये भी है ना। ये भी बेटा क्वेश्चन आंसर्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और ये आ सकते हैं, तो ये भी आपको करना है। तो ये हुआ हमारा पार्ट कंप्लीट, पार्ट था ये हमारा पंद्रह, ठीक है। तो इसके शब्दार्थ और एक्सरसाइज पार्ट मैंने सारा आपको बता दिया है। अब इसमें से देखकर आप लोग अपना वर्क कंप्लीट कर लेना। एक बार चैप्टर की रीडिंग ज़रूर करना खुद से, ताकि आपको चैप्टर और अच्छी तरह समझ में आए। वर्क कंप्लीट कर लीजिएगा और अगर कोई प्रॉब्लम हो तो मुझसे नेक्स्ट हिंदी के लाइव क्लास के टाइम पर आप पूछ सकते हैं। मिलेंगे अपने नेक्स्ट क्लास में। Bye, take care.